हेलो बच्चों, मैं हूँ अर्विद बच्चों क्या आपको लगता है आप कैसे student हैं? क्या आप ordinary student है या आप extraordinary student हैं? obviously आप अपने आपको ordinary student की category में रखेंगे जब भी पूछा जाएगा तो आप कभी अपने आपको extraordinary नहीं मानेंगे या कुछ ऐसे काम नहीं करता जो आप करते हैं? बिल्कुल भी ऐसा नहीं है extraordinary student भी वो सारे काम करता है जो आप करते हैं difference बस एक छोटा सा difference है extraordinary student मैं उसको मानता हूँ जिसके सामने से एक बार कोई बात गुजर गई teacher ने कोई concept explain किया वो बात अगर उसको समझ में आ गई तो वो कभी उसको नहीं भूलता है हम भी बहुत सारी बाते हैं कभी नहीं भूलते हैं लेकिन जो काम की बाते हैं हम उसको भोल जाते हैं इसलिए हम ordinary student कहलाते हैं क्यो अगर आपको extraordinary student बनना है तो आज से वर्ग करना शुरू कर दो कि जो हमारे काम की बाते हैं जिससे हमें सफलता मिलेगी वो बात मैं नहीं भोलूँगा पाकी सारी बाते मैं भले ही बोल जाओ तेंक्यू